जय हिंद साथियों, मैं Ex Serviceman Sudhir आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। ssc cgl 22 की आंसर की आने के बाद में एक्सपेक्टेड Normalisation का डाटा निकल करके आया है। उसमें 1 दिसंबर की शिफ्ट में फर्स्ट शिफ्ट में 3 मार्क्स, सेकंड में 5, थर्ड में 8 और फोर्थ में 10 मार्क्स एक्सपेक्टेड है कि इंक्रीज होंगे। इसी तरह से 2 दिसंबर में फर्स्ट शिफ्ट में 12, सेकंड में 8, थर्ड में 0 और फोर्थ में 1 0 मार्क्स बढ़ने के पूरे पूरे आसार होंगे। 3 दिसंबर में फर्स्ट में 11, सेकंड में 4, थर्ड में 4 और फोर्थ में 4 मार्क्स। 5 दिसंबर में फर्स्ट में 11 मार्क्स, then 1 marks, third में 5 मार्क्स और फोर्थ शिफ्ट में कोई भी मार्क्स बढ़ने की उम्मीद नहीं है। 6 दिसंबर में फर्स्ट शिफ्ट में 4 मार्क्स, सेकंड में 8 मार्क्स, थर्ड में 4 मार्क्स और फोर्थ शिफ्ट में कोई भी मार्क्स बढ़ने की उम्मीद नहीं है। 7 दिसंबर में फर्स्ट में 3 मार्क्स, सेकंड में 2, थर्ड में 11 और फोर्थ में 7 मार्क्स बढ़ने के आसार होंगे। साथियों, यह एक्सपेक्टेड है, जो आंसर की के हिसाब से फीडबैक निकल करके आया है, एक अनुमानित डाटा है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी होने के आसार रहेंगे क्योंकि एग्जैक्ट Normalisation का आइडिया कोई भी नहीं लगा सकता है। 8 दिसंबर में फर्स्ट शिफ्ट में 13, सेकंड में 7, थर्ड में 6 और फोर्थ में 1 मार्क्स बढ़ने के आसार होंगे। 9 दिसंबर में फर्स्ट में 8, सेकंड में 2, थर्ड में 9 और फोर्थ में 8 मार्क्स बढ़ने के आसार होंगे। 12 दिसंबर में फर्स्ट में 2, सेकंड में 7, थर्ड में 9, फोर्थ में 2 मार्क्स बढ़ने के आसार होंगे। और 13 दिसंबर में फर्स्ट में 7, सेकंड में 5, थर्ड में 4 और फोर्थ में 9 मार्क्स बढ़ने की। आफ्टर आंसर की जो Expected Cutoff की बात करें, मैंने जो Normalisation मार्क बढ़ने की उम्मीद शिफ्ट वाइज बताई है, अगर आपके रॉ स्कोर से Normalisation मार्क्स जोड़ने के बाद में अगर यूआर से 110, ईडब्ल्यूएस से 102, ओबीसी से 106, एससी से 90 और एसटी से 80, Exserviceman भाइयों की बात करें तो 40 मार्क्स बन रहे हैं, तो आपके टायर 2 एग्जाम में पार्टिसिपेट करने के पूरे पूरे चांस होंगे। टायर 2 की प्रिपरेशन कहाँ से और कैसे करें, इसकी भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Exserviceman भाइयों के लिए मैंने अपनी कम्युनिटी पोस्ट पर एक पोल कंडक्ट कराया था, जिसमें 643 हमारे भाइयों ने पार्टिसिपेट किया है और जो मेजोरिटी में सबसे ज़्यादा अटेम्प्ट क्वेश्चन रहे हैं 60 टू 70, 32% रहे हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन अभी आंसर की आने के बाद में हमारे Exserviceman भाइयों को अपना रॉ स्कोर लगभग सभी को पता चल चुका है। आंसर की के हिसाब से आपके रॉ स्कोर क्या हैं, इसके लिए एक पोल कंडक्ट कराऊंगा, तो आप सभी से निवेदन है कि आप उसमें भी पार्टिसिपेट जरूर करें।
Exserviceman भाइयों की CGL Tier 1 के लिए 40 कट ऑफ क्यों जाएगी को भी हम समझ लेते हैं। अभी तक जो Exserviceman Category की रिवील्ड वैकेंसी है, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स में 18, ऑडिटर में 220, टैक्स असिस्टेंट में 150, पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट में 1984। अदर पोस्ट भी अभी रिवील्ड नहीं है, जैसे एक accountant, sub inspector of narcotics. तो फिलहाल टोटल रिवील्ड वैकेंसी हो रही है 2372 हो रही हैं। अदर वैकेंसियों के मिलाकर के 2500 प्लस वैकेंसी जाने की काफ़ी उम्मीद है, क्योंकि सीजीएल की वैकेंसी फाइनल रिजल्ट आने तक चेंज होती हैं। अगर हम मिनिमम 2372 के हिसाब से ही मान के चलें तो प्रीवियस ईयर में Exserviceman Category को सीजीएल 20 टाइम्स Tier 1 से शॉर्ट लिस्टेड करता था। इस बार एग्जाम पैटर्न बदलने की वजह से अगर एसएससी 10 टाइम भी Exserviceman भाइयों को शॉर्ट लिस्टेड करता है, अप्रोक्स 24,000 Exserviceman भाइयों को शॉर्ट लिस्टेड करना होगा। तो फॉर्म फिल किए हैं Exserviceman भाइयों ने टोटल 30,000 किए हैं। और आरटीआई की रिप्लाई में जो ssc cgl Tier 1 में अटेंडेंस का जो परसेंटेज रहा है वह 48% रहा है। अगर हम Exserviceman भाइयों को 60% भी अटेंडेंस मानते हैं तब भी हमारे Exserviceman भाई 24,000 एग्जाम में पार्टिसिपेट ही नहीं किए हैं। जो मिनिमम क्राइटेरिया है Exserviceman भाइयों का 20% का है, जो कि 40 यानी कि 40 मार्क्स बनते हैं। Expected Normalisation की जो मैंने टेबल आपको दिखाई है, आप उसके हिसाब से अपने मार्क्स देख सकते हैं। अगर नॉर्मलाइज्ड मार्क्स प्लस करने के बाद में भी अगर आपके 40 बन रहे हैं तब भी आपके चांस टियर 2 एग्जाम में पार्टिसिपेट करने के। जिन Exserviceman भाइयों का रॉ स्कोर 70 से कम है उनको CGL Tier 2 के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा अपनी प्लानिंग करनी होगी, क्योंकि इस एग्जाम में आपको सेक्शन 1, सेक्शन 2 और सेक्शन 3 तीनों ही एग्जाम में मिनिमम 20% मार्क स्कोर करने हैं। एवरेज Exserviceman के लिए तीनों सेक्शन में 20% मार्क स्कोर करने में प्रॉब्लम्स हो सकती है, क्योंकि इस बार जो नेगेटिव है वन बाई थ्री की है, जो एक काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव हो जाती है। इसलिए जिन भी भाइयों के बिलो 70 Tier 1 Exam में मार्क्स रहे हैं वह अपनी एग्जाम की प्लानिंग काफ़ी सोच समझ कर कर लें और उन भाइयों को अपनी प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छी तरह से करनी होगी। अगर आप CGL Tier 2 में तीनों ही सेक्शन में मिनिमम क्वालिफाई स्कोर करते हैं और टाइपिंग भी क्लियर करते हैं तो आपके लगभग सिलेक्शन हो जाएंगे। इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। सभी भाई प्रिपरेशन करते रहें और 23 में अपने लिए एक गवर्नमेंट जॉब सिक्योर करें। धन्यवाद। जय हिंद।